हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है कि आप अपने जीमेल अकाउट को कैसे लगाउट करोगे तो दोस्तो वीडियो को स्कीट मत करना मैं step by step बताने वाला हो इस वीडियो में अगर आप skip करते हो तो हो सकता है आप logout नहीं कर पाओगे आसानी से अपनी Gmail account को तो दोस्तो आपको अपनी Gmail application को open कर लेना है जैसे ही आप open करोगे आपकी Gmail account की ID कुछ इस तरह दिखेगी तो दोस्तो आपको ओपर 3 line दिख रहा है उस पर आपको simply click कर देना है तो दोस्तो जैसे ही आप setting के उपर click करोगे तो एक नया page open होगा आपके सामने जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ आपको general setting की नीचे सारे Gmail account देखने को मिलेंगे तो आपको उपर की तरफ 3 dot पर click करना है यहाँ आपको दो option और मिलेंगे तो आपको manage account वाले option पर simply आपको click कर देना है एंड जैसे ही आप click करोगे एक नया page open होगा फिर से एंड यहाँ पर आपको google का option देखने को मिलेगा आपको उस पर click कर देना है simply एंड जैसे ही google वाले option पर आप click करोगे तो एक नया page open हो जाएगा तो दोस्तो यहां पर आप देख सकते हो कि आपकी Gmail application पर कितने Gmail account login है और आप किसे logout करना चाहते है तो उस पर आपको simply select करके उस पर click कर देना है तो दोस्तो जैसे ही आप उस Gmail account पर click करोगे तो आपके समने बहुत सारे option देखने को मिलेंगे तो आप scroll down करके आप सारे option देख लेना उसके बाद आपको simply वहाँ नीचे more के एक option मिल रहा होगा देख रहे हो तो उस पर आपको simply click कर देना है जैसे ही आप click करोगे आपको यहां दो option मिलेंगे देखने को तो दोस्तो आपको remove account वाले option पर click कर देना है जैसे ही आप click करोगे आपको जो gmail account है जिसे आप logout करना चाहते हो वह उजिली तरीके से logout हो जाएगी तो दोस्तो आप भी इसी तरह step by step follow करना तो आप भी आसानी से अपने gmail account को logout कर पाओगे तो दोस्तो ये वीडियो आपको कैसी लगी एंड आपको इस चैनल पर कौन से टोपिक पर वीडियो देखना पसंद है वो भी comment section में जरूर बताना एंड वीडियो पसंद आये तो like, share and subscribe जरूर करना thank you